झारखंड की पहचान जल, जंगल और जमीन के लिए होती है। जल बेहद जरूरी है। इन तीनों शब्दों में जल एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबके लिए जरूरी है और जल है तो जीवन है। क्या झारखंड में हर नागरिक को पेयजल सुविधा उपलब्ध हो पाया है? राज्य बने 20 साल से ज्यादा हो गए। इस वक्त हमारे साथ झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर हैं। सरकार एक साल का कार्यकाल पूरा कर चुकी है। इन्हीं से सवाल लेंगे। सर, आपका बहुत अहम विभाग है, स्वच्छता पे नहीं जाके पहले हम जल की ही बात कर लें। चौवन लाख घरों में आज तक पानी नहीं पहुंचा है पेयजल, क्या कर रहे हैं आप लोग?
देखिए, ये सवाल अगर पिछली सरकारों से पूछा जाता तो मुझे लगता है कि इसका सही जवाब उन लोगों दे पाते, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार इन 20 सालों में ज़्यादा समय तक उनकी सत्ता रही है, उन्होंने इस राज्य को चलाने का काम किया है। आज पूर्ण बहुमत के साथ झारखंडी विचारधारा, झारखंडी जन सरोकार की सरकार का निर्माण जनता ने कराया है और हम प्रत्येक क्षेत्र में पूरी तरह से जनता के प्रति जवाबदेह हैं, संवेदनशील हैं। और जो लक्ष्य चौवन लाख घर आपने बताया, तो मैं बता दूं कि अभी स्थिति जो है हमारे राज्य में सिर्फ और सिर्फ 10% घरों तक शुद्ध पेयजल पहुंच पाया है और 90% घरों तक हमारा नल का जल, शुद्ध जल पहुंचाने का हमारा लक्ष्य है और हम उस पर काफ़ी गंभीरता से काम कर रहे हैं। हम अपने पदाधिकारियों, अपने वरीय अभियंताओं को हमने पूरी तरह से निर्देशित कर रखा है कि ये लक्ष्य हमें 2024 तक हर हालत में प्राप्त करना है। और मुझे लगता है कि अगर इच्छा शक्ति हो और सही नेतृत्व हो तो कोई भी काम मुश्किल नहीं है और हम पूरी तरह से गंभीर हैं। अभी कोरोना के काल में और जिस स्थिति में हम हमें ये राज्य प्राप्त हुआ था, बहुत सारी गड़बड़ियाँ भी थीं। एस ओ आर का मामला भी आपने सुना होगा, एस ओ आर में भी काफ़ी तरह की गड़बड़ियाँ थीं। उन सबसे अब हम एस ओ आर तो हमने पुराने एस ओ आर को ही अभी, क्योंकि नया एस ओ आर हमारा बन नहीं पाया है और कोरोना के संक्रमण से जूझते हुए, लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि इस वर्ष भी हम इस वित्तीय वर्ष में भी अच्छा परिणाम देंगे।
चलिए, ये आप परिणाम देने की बात कर रहे हैं और एक्सपेक्टेशन भी है। 260 ऐसी जलापूर्ति से जुड़ी अलग-अलग योजनाएं हैं मिथिलेश बाबू जो पेंडिंग हैं, अभी तक लटकी पड़ी हैं।
पुरानी चीजें तो हो नहीं रही, आप नई चीजों की बात कर रहे हैं।
मैं कहता, मैं, मैंने कहा तो कि ये सवाल, इन सवालों का जवाब पिछली सरकार के जो नुमाइंदे थे, पिछली सरकार में विभाग जिनके हाथों था, ये अच्छी तरह से दे सकते हैं। लेकिन अब की बात जहाँ है, जब से हमारी सरकार बनी और मैंने अपनी जिम्मेदारी संभाली है, सारी योजनाओं में तेजी आई है और मैंने लक्ष्य दे दिया है। आज मैं कह दूं कि आठ आठ साल, नौ नौ साल से योजनाएं, पिछली सरकार का सिर्फ एक काम था कि योजनाएं लागू कर दो, उसके बाद योजनाओं की धरातल पर क्या स्थिति है इसकी मॉनिटरिंग करने वाला कोई नहीं था। और आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री निरंतर समीक्षा करते हैं विभागों की, और उससे हमारा मनोबल तो बढ़ता ही बढ़ता है और पदाधिकारियों, अभियंताओं में भी काम करने का एक ये होता है कि अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमारे ऊपर कार्रवाई होगी। और आज के दिन में सभी योजनाएं बहुत तेजी से चल रही हैं, कुछ एक योजनाओं को छोड़कर जिसमें कंपनियों ने बड़े काम ले लिए और आज दिवालिया की स्थिति में है, एक आध दो अपवाद हैं ऐसे, बाकी योजनाओं पर काम तेजी से हो रहा है। और जो योजनाएं समय पर पूर्ण नहीं होगी, जो हमने अब जो लक्ष्य निर्धारित किया है, उसमें अभियंताओं पर, अधिकारियों पर तो कार्रवाई होगी ही, और जो एजेंसी है जिनके जिम्मे काम को खत्म करने की जिम्मेदारी है, उन पर कड़ी कार्रवाई होगी, उनको काली सूची में डालने का काम किया।
बहुत अच्छी बात है। एक बात मुझे बताइए कि मुख्यमंत्री हमेशा इस बात पर फोकस करते हैं कि झारखंड के ग्रामीण जो अर्थव्यवस्था है, गांव के जो लोग हैं, उनके जीवन में बदलाव लाना। मैं पिछले दिनों खूंटी में गया था, मैं कई गांवों में गया। मंत्री जी, मैं आपको स्पष्ट बता रहा हूं कि चापाकल लगे हुए हैं और सब बंद हैं, ठप हैं, माइनर छोटे-छोटे मेंटेनेंस के अभाव में बंद पड़े हुए हैं और वहां संवाद स्थापित नहीं हो पा रहा है, लोग बहुत नाराज हैं।
मैं आपकी इस बात से तो सहमत नहीं हूँ कि छोटे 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 जहाँ 200, 300, 500 रुपए में जहाँ चापाकल दुरुस्त किए जाते हैं, जब जा सकते हों, वैसे चापाकल तो कहीं से भी खराब नहीं मिल, मिलेंगे आपको। हाँ, कहीं है कि वो वो पाइप बदलने की बात है, जहाँ वहाँ बड़े जहाँ खर्च है 9,000 10,000 का खर्च है, तो पहले हमें आपदा से उसके लिए कोष की प्राप्ति होती थी राज्य सरकार के द्वारा भी और हम हमारी और, और केंद्र सरकार के द्वारा अच्छा खासा उसके लिए कोष की प्राप्ति होती थी। इस बार एक रुपये भी केंद्र सरकार की ओर से नहीं प्राप्त हुए हैं। अभी आपदा से लगभग 10 करोड़ रुपए और राज्य के कोष से सोलह करोड़ रुपए, छब्बीस करोड़ रुपए करीब करीब इसके लिए अभी सैंक्शन हुए हैं और बहुत जल्द बहुत जल्द अब सभी चापाकल दुरुस्त करा लिए जाएंगे।
मेंटेनेंस पे आप लोग करेंगे। अच्छा, ये वाटर हार्वेस्टिंग की बात होती है कि यहाँ का भूगर्भ जल का स्तर जो है जमीन का वो बहुत डाउन होते जा रहा है, इसके लिए क्या कर रहे हैं? पिछली रघुवर सरकार जो थी सारे सरकार ये सरकारी भवनों में वाटर हार्वेस्टिंग पर फोकस कर रही थी। मुझे जो जानकारी है कई जगह तो वो ठप हो चुका है, काम भी नहीं कर रहा है।
देखिए, वाटर हार्वेस्टिंग तो अब एक सबसे ज़रूरी, जिस तरह से आज हम पानी पी रहे हैं, आगे के समय में हमारे आने वाले जो पीढ़ी है उसको भी शुद्ध पेयजल मिल सके, इसको सोचकर सारे नागरिकों की भी जिम्मेदारी बनती है कि वाटर हार्वेस्ट हार्वेस्टिंग को अपनाने का काम करें। और हमारी सरकार, हमारे माननीय मुख्यमंत्री पूरी तरह से गंभीर हैं इस पर। वाटर हार्वेस्टिंग को एक मिशन के रूप में लिया जा रहा है और आप निकट भविष्य में देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे योजनाएं और ऐसा ये स्कीम लागू होंगे।
अच्छा, कब कब तक हम लोग एक्सपेक्ट करें कि जो आप कह रहे हैं कि वाटर हार्वेस्टिंग की चीजें दिखने लगेंगी? प्राइवेट पे आप दबाव नहीं डाल सकते हैं, मान लेते हैं कि बड़े बड़े अपार्टमेंट बन रहे हैं, वहां आप नॉर्म्स बना सकते हैं। तमाम सरकारी भवन, तमाम सरकारी स्कूल, जितने भी ऐसे संस्थान हैं, वहां ये इंश्योर हो जाए, इस पर आप लोग क्या करें?
देखिए, प्राइवेट पर भी, प्राइवेट को भी वाटर हार्वेस्टिंग करना है, उनको उनको भी लगाना है।
केरला में तो रूल है,
यहाँ भी रूल है, तो यहाँ भी रूल है कि आप बड़े बड़े जो अपार्टमेंट्स हैं या ग्रुप हाउसिंग्स हैं या जो स्कूल्स हैं उनको, या सरकारी भवन है उनको नहीं, प्राइवेट आप मकान बनाते हैं तो वहाँ भी आपको प्रोविज़न करना है वाटर हार्वेस्टिंग का। ये भी यहाँ मेरी जानकारी में जो है वो कानून यहाँ भी है। अब इसको, इसका अनुपालन करवाना, पूरी तरह से इसका अनुपालन करवाना, क्योंकि आगे और लोगों को भी जागरूक होना होगा, आम जनों को भी, जो चाहे या तो जो अपार्टमेंट बनवाते हैं या ग्रुप हाउसिंग्स का काम करते हैं, बड़े बिल्डिंग्स बनवाते हैं, स्कूल बनवाते हैं, उनको आने वाली पीढ़ी के भविष्य की चिंता साथ साथ करनी होगी कि आने वाले समय में पेयजल उपलब्ध हो, और इसके लिए ये अपना कर्तव्य समझना होगा।
आने वाली पीढ़ी को दिक्कत ना हो
इसको सिर्फ व्यापार समझकर काम नहीं करना होगा कि ये हमारी जिम्मेदारी है, ये समझकर काम करना होगा, तभी हम इसमें सफल हो पाएंगे।
तो आप एक्शन भी लेंगे, आपके पास वो राइट है। आप मुझे एक लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, बहुत आपका व्यापक है जो मंत्रालय है, स्वच्छता की बात करते हैं। रघुवर सरकार जो थी पूर्ववर्ती, उसने घोषणा कर दी थी कि झारखंड ओडीएफ हो चुका, चुनाव में ये मुद्दे भी बने थे। अभी मैं कई गांवों में ऐसे गया था, रांची के आसपास के गांवों की बता दे रहा हूं, ओडीएफ फ्री वो गांव लिखा हुआ है, बोर्ड लगा हुआ है, लेकिन शौचालय जो है वो कोई काम का नहीं है, कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा है। केंद्र सरकार ने पैसे दिए। अब आप लोग क्या करेंगे कि ये चीजें जो ठप हुई हैं उस पर कोई एक्शन लेंगे, उसको फिर से रिस्टोर करेंगे, फिर से उसका मेंटेनेंस करके बनवाएंगे, क्या करने वाले हैं आप लोग?
देखिए, पिछली सरकारें तो पिछली सरकार तो कागजों पर काम करती थी, ये तो कहीं से ये कागज, पोस्टर, बैनर, इसकी सरकार थी। हमारी सरकार धरातल पर काम करने वाली है। और इस इसकी भी जब पहले दिन मैं अपनी जिम्मेदारी संभाला था मैंने, तो मैंने एक आपके मीडिया को के, के सामने एक बात कही थी कि स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो शौचालय बनाए गए हैं उनकी जांच होगी, और तेज़ी से जांच चल रही है अभी। और अब देख रहे होंगे आप, अगर गांव में जाएं तो जिस गांव को ओडीएफ घोषित कर दिया तो ऐसे तो पूरे राज्य को घोषित कर दिया गया है, और जिस गांव को ओडीएफ घोषित कर दिया गया था वहां देखें कि आप तेजी से शौचालय का निर्माण हो रहा है। जिन्होंने अनियमितता की थी उनको शौचालय बनवाना पड़ रहा है। तेजी से यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट्स आ रहे हैं, जो आपको कह दें कि हजारों की संख्या में यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट लंबित पड़े थे, वो भी तेजी से आ रहे हैं। एक आध अपवाद है गुमला वगैरह में तो बहुत ज़्यादा ही अनियमितता हुई है, उसमें तो बहुत सारी कार्रवाई भी हुई है। और आने वाले दिनों में हमारी कोशिश रहेगी कि हम सभी घरों में शौचालय उपलब्ध करा, सुनिश्चित करा सकें।
सुनिश्चित करें। Thank you, thank you Mithilesh बाबू। देखिए, ये पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री हैं, जाहिर सी बात है एक साल कोरोना में चला गया, अभी तक ये एक प्लान सेट हो रहा है जैसा इन्होंने कहा, और जितने भी मंत्री का इंटरव्यू हुआ बातें यही आई कि आने वाले दिनों में चीज़ें दिखने लगेंगी। समय है, समय के साथ हम भी चल रहे हैं, पड़ताल होगी और देखेंगे कि मंत्री मिथिलेश ठाकुर के दावों में कितना दम रहा, वाकई धरातल पर चीज़ें दिख रही हैं या नहीं। नहीं दिखेंगी तो फिर इनसे हम क्वेश्चन जरूर करेंगे। राजेश कुमार सिंह, ETV Bharat, रांची।